नमस्कार दोस्तों, मैं uday lad फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी के चहेते चैनल INDIAN MURGI PALAN में। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई एवं मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। तो दोस्तों, मुर्गी पालन का व्यवसाय करते हुए आप सबको लगता है कि मुनाफा ज़्यादा से ज़्यादा कमाया जाए, यह भी गलत बात नहीं है। लेकिन दोस्तों, आज आपको इस वीडियो में ऐसी जानकारी दी जाएगी कि जिससे आप अगर नवयुवक हो और आप यहाँ पर छोटी सी जगह गांव देहात में या छोटे शहर में या बड़े शहर में हो और आराम से 10-12 हजार का मुनाफा कमाना चाहते हो तो दोस्तों यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखिए। आपको यहाँ पर जो जानकारी मिलेगी जिसका इस्तेमाल करके आप 100% दोस्तों एक छोटी सी जगह में भी वहां पर आराम से 10 से लेके 12 हजार का मुनाफा कमा सकते हैं। इसके लिए हमें कौन सी मुर्गी का यहाँ पालन पोषण करना है, उसके लिए कितनी जगह लग सकती है और साथ ही में यहाँ पर टोटल जो हमारा खर्चा है वह काटकर हमें आखिर में कितना मुनाफा मिल सकता है, इसका आपको टोटल कैलकुलेशन दिया जाएगा। हर बात आपको वहां पर बारीकी से बताई जाएगी, जिसका कि इस्तेमाल करके मेरा कोई भी मुर्गी पालक भाई अगर व्यवसाय में नया भी वह तो उसको यहाँ पर INDIAN MURGI PALAN यह चैनल हर बीमारी, हर शेड, उसके साथ ही फीड मैनेजमेंट, टीकाकरण सभी उसको सिखाएगा। लेकिन उसके लिए आपको दोस्तों यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक और वीडियो गैलरी में जितने वीडियो INDIAN MURGI PALAN इस चैनल ने अपलोड किए उतने देखने पड़ेंगे दोस्तों। और आपको ए से लेके जेड तक सिखाने का वादा खुद मैं uday lad आपको करता हूं दोस्तों, लेकिन आपको हर वीडियो यहां पर देखना पड़ेगा। साथ ही में अगर आपको हर अपडेटेड जानकारी लेनी होगी दोस्तों तो आपको करना क्या पड़ेगा कि यहाँ पर सब्सक्राइब करके लेना पड़ेगा। इसके लिए आपको एक ही काम करने का है, वीडियो की दाईं तरफ आने के बाद निचली साइड को एक लाल निशान दिखेगा सब्सक्राइब का दोस्तों, उसको टच करने के बाद अगर वहां पर कलर चेंज हो गया तो बगल में एक घंटी आती है, उस घंटी को टच करना है और ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन करना है दोस्तों, जिससे कि क्या होगा कि आने वाला हर वीडियो आपको अपडेटेड जानकारी दे सकता है, जिससे आपका फार्म दिन ब दिन वहां पर आपको बढ़ोतरी दिखाएगा। साथ ही में दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरतमंद हमारे मुर्गी पालक भाइयों में इस वीडियो को शेयर करने के लिए personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook और इंस्टा का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और कुछ समस्याएं उत्पन्न होती है तो बेझिझक कमेंट सेक्शन में भेजिए, आपकी हर समस्या का सॉल्यूशन करने का वादा मैं आपको यहाँ से आप देता हूँ। और आपका हर यहाँ पर जो कमेंट सेक्शन में आने वाली तकलीफ समस्या होगी उसकी आपको यहाँ पर सॉल्यूशन अगले वीडियो के माध्यम से दिया जाएगा।
तो देखो दोस्तों, मुर्गी पालन का व्यवसाय दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है। मुर्गी पालन का व्यवसाय दुनिया का सबसे कम लागत का व्यवसाय है। मुर्गी पालन का व्यवसाय इस लॉकडाउन में हर व्यक्ति को रोजगार देने वाला व्यवसाय है। लेकिन मुर्गी पालन के व्यवसाय में 10 से लेके बारह हजार का मुनाफा अगर आपको एक छोटी सी जगह में कमाना हो तो मुर्गी की एक ब्रीड संभालनी पड़ती है। उस ब्रीड का नाम है दोस्तों RIR. भारत का कौन सा भी कोना लो दोस्तों, यहाँ पर उत्तरी भारत लो, दक्षिणी भारत लो, पश्चिमी भारत लो, पूर्वी भारत लो या यहाँ पर मध्य भारत, भारत के कौन से भी स्टेट में, राज्य में आप चले जाइए, वहां पर जिस मुर्गी को देसी मुर्गी के बाद सबसे ज्यादा पसंद किया जाता है उस मुर्गी का नाम है दोस्तों RIR, यानी रोड आइसलैंड रेड। यह मुर्गी पूरे भारतवर्ष में सबसे ज्यादा पसंद की जाती है। दोस्तों, जो मुर्गी साल में 280 से लेकर 300 अंडे देती हो और जो मुर्गी वहां पर देसी मुर्गी की क्रॉस वैरायटी ब्रीड हो, उस उस मुर्गी को कोई पसंद ना करने वाला हमारे भारत में तो पागल ही कहा जाएगा। इसलिए दोस्तों RIR मुर्गी की डिमांड दिन ब दिन बढ़ते ही जा रही है। इसका लाभ उठाने के लिए हमें यहाँ क्या करना है दोस्तों कि अगर हम यहाँ पर गांव देहात में हो, छोटे शहर में हो, बड़े शहर में, कोई दिक्कत नहीं। भारत के हर कोने में, हर राज्य में, हर जिले में, हर तहसील में जिस मुर्गी को डिमांड है उस मुर्गी का नाम है RIR. तो दोस्तों, इस मुर्गी की खासियत आप सभी को पता है कि यह मुर्गी देखने में लाल कलर की होती है और इसका पंजा पीला होता है। यह जानकारी मैंने आपको यहाँ पर दी हुई है। लेकिन दोस्तों, अगर इस मुर्गी से ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा प्राप्त करना है तो यह वीडियो अंत तक देखिए। तो दोस्तों, हमें क्या करना है कि यहाँ पर 100 RIR मुर्गी का फार्म यहाँ पर जो है लगाना है। RIR की 100 मुर्गियां इस तरह से लानी है दोस्तों कि जो मुर्गी लाने के बाद हमें आराम से दूसरे या तीसरे दिन से अंडा देना स्टार्ट करें। इसका मतलब क्या है दोस्तों कि हमारा जो टोटल कैलकुलेशन है उसमें मुर्गी अगर पचास रुपए से महंगी मिलती है कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उस मुर्गी ने आने के बाद दूसरे या तीसरे दिन से हमें अंडा देना स्टार्ट करना चाहिए। ऐसी जो क्राइटेरिया कंप्लीट करने वाली मुर्गी की ब्रीड हमने खरीदी है दोस्तों, इस तरह की मुर्गी की सौ हमें वहां पर क्या है टोटल यूनिट्स लाने हैं। ऐसे सौ मुर्गियों का चुनाव करने के बाद दोस्तों इन मुर्गियों के साथ हमें कम से कम दस मुर्गे रखने पड़ते हैं, तो ही हमारा टोटल सेक्सुअल एक्टिविटी एक्टिवेट हो सकती है, जिसका कि हमें वहां पर जो बेनिफिट है वो अंडों में दिखेगा दोस्तों। और हमारा अंडों का प्रोडक्शन एक मुर्गी के पीछे साल भर में 280 से लेकर लगभग 300 तक भी रह सकता है।
इसके साथ ही दोस्तों अगर बात करेंगे तो RIR मुर्गी जो होती है दोस्तों, अगर हमने 100 मुर्गियां संभाले तो इससे हमें अंडों का प्रोडक्शन कितना मिलता है यह भी यहाँ पर हमें जांचना पड़ेगा, परखना पड़ेगा। तो दोस्तों RIR मुर्गी की अगर हम यहाँ पर जो फार्म डालते हैं उसमें अगर 100 मुर्गियों का पालन पोषण करें और उसमें के साथ 10 मुर्गे रखेंगे दोस्तों, तो यहाँ पर हमें आसानी से समझ में एक बात आ सकती है कि यहाँ पर जो मुर्गी साल भर में दो से अस्सी से लेकर 300 अंडे प्रोवाइड करती है, वह मुर्गी आसानी से 100 मुर्गियों का पालन पोषण करने के बाद लगभग 75 से लेकर 80 प्रतिशत तक तो हमें अंडे आराम से दे सकती है। इसका मतलब क्या है दोस्तों कि 100 RIR मुर्गी को पालन पोषित करने के बाद हमें जो अंडों की संख्या प्राप्त हो रही है वह संख्या है दोस्तों लगभग 75 से लेके 80। लेकिन यहाँ पर अगर हम कम से कम की बात करेंगे तो हमें यहाँ पर 75 अंडे आराम से मिल सकते हैं। इसका मतलब क्या है दोस्तों कि अगर हम हर दिन की बात करेंगे तो हमें 75 अंडे आराम से मिल सकते हैं। लेकिन दोस्तों आप सभी को पता है कि यह मुर्गी देसी मुर्गी पर क्रॉस करके बनाई गई है, इसलिए इसका जो अंडा होता है उसका रेट थोड़ा देसी मुर्गी से कम होता है। इसका मतलब क्या है दोस्तों, देसी मुर्गी का अंडा कहीं कहीं 8, 10, 12, 15 तक जाता है, लेकिन इसका जो अंडा है दोस्तों कहीं 6, कहीं 8, तो ज़्यादा से ज़्यादा 10 रुपये तक जाता है। लेकिन एवरेज आउट रेट की बात करेंगे दोस्तों तो देसी मुर्गी से RIR मुर्गी का जो अंडा होता है वह 2 रुपये से लगभग कम में बिकता है। इसका अगर इस्तेमाल करेंगे दोस्तों तो इसी बात का अगर हम ध्यान रखेंगे तो RIR मुर्गी का एक अंडा कम से कम 8 रुपए के करीब करीब बिक सकता है। इसमें दोस्तों अगर यहाँ पर सर्दियों का मौसम हो तो इसमें 1-2 रुपए की बढ़ोतरी हो सकती है और धूप के मौसम यानी गर्मियों के मौसम में इसमें हमें एक से एक से लेके 2 रुपए की वहाँ पर जो है कटाव भी हमें दिख सकता है। इसका मतलब है दोस्तों कि एवरेज आउट जो RIR मुर्गी का अंडा है उसका रेट हमें आराम से 8 रुपए के करीब करीब मिल सकता है दोस्तों। अगर इससे कम आपको मिलता है तो आपके मुनाफे में थोड़ा फर्क गिर सकता है, बाकी कुछ नहीं। तो दोस्तों देखो, अगर हमारे पास सोचेंगे कि 75 अंडे रोज के मिल रहे हैं दोस्तों, इसमें क्या होता है दोस्तों देखो कि 75 अंडे रोज मिल रहे हैं, यानी इसका मतलब कभी आपको 65 मिलेंगे, 70 मिलेंगे, तो कभी-कभी 90 से लेके 95 तक भी अंडे मिल सकते हैं। इसलिए ऐसी बात नहीं 75 बताया गया इसका मतलब हर दिन 75 नहीं, लेकिन एवरेज आउट 75 मिल सकता है। महीने के पीछे 2250 अंडे आपको लगभग मिल सकते हैं। अगर इसका कैलकुलेशन पकड़ेंगे दोस्तों तो आराम से एक बात समझ में आ सकती है कि अगर हमें 100 RIR मुर्गी से हर दिन 75 अंडे एवरेज आउट मिल रहे हैं और उन अंडों का रेट यहाँ पर एवरेज आउट 8 के करीब करीब हो दोस्तों, तो यहाँ पर हमारे हाथ में हर दिन की आने वाली रकम यानी कुल राशि है दोस्तों 600 रुपये। अगर 600 का टोटल कैलकुलेशन निकाले दोस्तों तो यहाँ पर महीने के पीछे 18,000 और साल भर की बात करेंगे दोस्तों तो लगभग 2,16,000 की रकम बनती है।
लेकिन महीने के पीछे यह अट्ठारह हज़ार और साल के पीछे दो लाख सोलह हज़ार की यह रकम हमारी टोटल इनकम की रकम नहीं है। इसमें से अभी हमें खर्चा निकालना पड़ेगा तो ही हमें प्योर मुनाफा यहाँ पर पता चल सकता है। इसके अनुसार दोस्तों RIR मुर्गी का जो खाना है और खाद्य प्रसंस्करण है दोस्तों, यह देसी मुर्गी के करीब करीब सेम है। RIR मुर्गी की टोटल लंबाई, चौड़ाई, कलर छोड़ दे दोस्तों तो यह लगभग देसी मुर्गी के करीब करीब होती है। इसका मतलब क्या है दोस्तों कि RIR मुर्गी दिन का जो खाना खाती है वह देसी मुर्गी के करीब करीब यानी लगभग आपको 100 ग्राम से 120 ग्राम ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ दिख सकता है। इसका मतलब है अगर 50 प्रतिशत तक खाना हम उसका एडजस्ट कर ले दोस्तों यहाँ की बाहरी सतह में, केचुए में, कीड़े मकोड़े में या फ्री रेंज में, और 50 प्रतिशत ही हम उसको लियर का फीड, गेहूं, चावल आदि दे, तो इसके हिसाब से दोस्तों हमारा जो व्यापन होना या व्यापन होगा, यानी इसका मतलब क्या है कि जो व्यय होगा, यानी कि हमारा जो खर्च होगा खाने पर दोस्तों, वह एक मुर्गी के पीछे ज़्यादा से ज़्यादा एक रुपये के करीब करीब बैठता है दोस्तों। अगर आपको इसका टोटल कैलकुलेशन चाहिए तो पिछले वीडियो में दिया गया है दोस्तों, आप वहां पर जाके दे, देख सकते हो। तो देखो दोस्तों, एक रुपये के करीब करीब यानी सौ मुर्गियां और दस मुर्गे हो तो हमें एक सौ दस रुपये का खर्चा हर दिन खाने के ऊपर लगता है। साथ ही में दोस्तों 10 से लेके 20 रुपए का अगर हम वहां पर टीकाकरण या मेडिसिन का खर्चा पकड़े और डॉक्टर का खर्चा अलग से वहां पर थोड़ा बहुत पाँच दस रुपए पकड़े, क्योंकि हर दिन तो डॉक्टर नहीं लगता है, महीने के पीछे दो तीन सौ रुपये का खर्च उसका लग सकता है। टोटल खर्चा भी पकड़ेंगे दोस्तों तो करीब करीब एक से चालीस से लेके तो एक सौ पचास तक हमारा खर्चा ज़्यादा से ज़्यादा जा सकता है। इसका मतलब क्या है दोस्तों कि डेढ़ सौ का ज़्यादा से ज़्यादा खर्चा भी पकड़ा जाए तो 600 में से डेढ़ सौ रुपये अगर चले भी गए तो 450 की रकम कुल वहां पर बचती है दोस्तों। 450 का टोटल कैलकुलेशन 30 दिनों के हिसाब से करेंगे दोस्तों तो आपके पास रहने वाली जो कुल राशि है वह 13,500 है दोस्तों। इसमें से और 1500 इमरजेंसी खर्च जैसे इलेक्ट्रिक बिल, साथ ही में ट्रांसपोर्ट का खर्चा या एकाध मुर्गी वहां पर एक्सपायर होती है तो दोस्तों आपका जो है लॉस ना हो, इसलिए आप डेढ़ हज़ार एक्स्ट्रा मनी हर महीने वहां पर निकाल के रख सकते हैं इमरजेंसी के लिए, जिससे कि आपका कैलकुलेशन में कोई भी गड़बड़ ना हो, ना वो बिगड़े। दोस्तों इसके अनुसार 13,500 में से कुल 1,500 की रकम चली गई तो 12,000 की रकम बचती है। दोस्तों यही तो है हमारा प्योर मुनाफा, क्योंकि इसमें से हमने खाने का खर्चा, टीकाकरण का खर्चा, इलेक्ट्रिक का बिल, ट्रांसपोर्टेशन, डॉक्टर का खर्चा, साथ ही में इमरजेंसी के लिए वहां पर पंद्रह सौ रुपये छोड़ दिए हैं। इसका मतलब है दोस्तों कि सच में आप गांव देहात में रहो, छोटे शहर में रहो या वहां पर बड़े शहर में रहो, आपके मन ने ठान ली और आपने सोच विचार कर लिया और आपकी मेहनत करने की तैयारी हो तो आप दोस्तों पहाड़ खोद के भी वहां पर जो है रास्ता बना सकते हैं। यानी कि चाह है तो राह है दोस्तों, there is will there is way.
इसके हिसाब से दोस्तों अगर आपके मन ने ठानी है, सोच विचार पक्का है, तो थोड़ा टीकाकरण और बीमारी एक बार सीख लिए तो दोस्तों आप 100% छोटी सी छोटी जगह से भी लाखों का मुनाफा वहां पर प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए दोस्तों खुद मेहनत करने वाला चाहिए और कंटिन्यूस मेहनत करने वाला चाहिए। नहीं तो क्या करते हैं बहुत से मेरे नवयुवक कि व्यवसाय तो बहुत आसानी से डालते हैं, मेहनत तो इतनी करते हैं कि एक जो एक आध यहाँ पर खिलाड़ी है उसके साथ भागने में तो एक ही दिन जीत जाएंगे। लेकिन दोस्तों इनका कैसा होता है, खरगोश के सरीका, खरगोश भागता तो बहुत तेज है लेकिन आगे जाके बहुत जल्दी रुक भी जाता है। दोस्तों हमें वहां पर खरगोश नहीं बनना है, हमें बनना है दोस्तों कछुआ। हमें हमारी चाल धीमे रखनी है, लेकिन यही धीमापन आगे जाके हमारे तरक्की का सबसे बड़ा स्तंभ बन सकता है। इसलिए दोस्तों आप यहाँ पर ठान लो, सोच लो, विचार कर लो। आपको मुर्गी पालन में कुछ भी ना आता हो तो ए से लेके जेड तक सिखाने के लिए आपका चैनल INDIAN MURGI PALAN तो है ही दोस्तों। और यहाँ पर आपको कोई भी साथ छोड़ सकता है दोस्तों, लेकिन मैं खुद uday lad आपकी कभी भी साथ नहीं छोड़ूंगा। दोस्तों आपके व्यवसाय के लिए आपको बेस्ट ऑफ लक। आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए, आपकी समस्या भी भेजते चलिए। और साथ ही में दोस्तों 10 से लेके 12,000 कमाना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर थोड़ी सी अगर हमारे मन में जिद हो और मेहनत करने की तैयारी हो दोस्तों, तो 10 या 12,000 तो क्या आप लाखों का मुनाफा गांव देहात में भी कमा सकते हो। एक बार सोचो, विचार करो और उसके बाद खुद के फैमिली में डिस्कशन करो और आप व्यवसाय की शुरुआत करो। आपकी आने वाली हर तकलीफ को दूर करने की कोशिश मैं मेरे अगले वीडियो के साथ करूंगा। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया होगा तो दोस्तों जाते जाते इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरतमंद मुर्गी पालक भाइयों में यह वीडियो देखने के लिए शेयर कीजिए। शेयर करने के लिए personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Insta पर लिंक भेजते चलिए। और सब्सक्राइब रहा होगा दोस्तों तो वीडियो की दाईं साइड में निचली तरफ आने के बाद लाल निशान दिखेगा सब्सक्राइब का, उसको टच करने के बाद वहां पर कलर चेंज होके बगल में जो घंटी आती है उसको टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दो। इससे क्या होगा कि आने वाला हर वीडियो और अपडेटेड नॉलेज आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ मैं आपका दोस्त uday lad आपके चहेते चैनल INDIAN MURGI PALAN में आपको मिलता रहूंगा। नया वीडियो, नई कंसेप्ट आप सभी के सामने लाने तक मेरे हर मुर्गी पालक भाई और किसान भाई को तहे दिल, तहे तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।